खुशामदीद listeners, today I am going to start episode number six of the novel Tawaif Az Qalam Hamna Tanveer. Aima गाड़ी में बैठी थी। चेहरे की मुस्कुराहट एक लम्हे के लिए भी गायब नहीं हुई थी। सुंबुल पुरजोश सी इसकी हमरा बैठी थी। जुलेखा बेगम को वो इत्तला दे चुकी थी अपनी आमद की। ये तुम्हारा घर है? गाड़ी रुकी तो सुंबुल बाहर देखते हुए इस्तफसार करने लगी। हाँ, आओ अंदर चलते हैं, बाहर से इतना अच्छा मालूम नहीं होता। आयमा बाहर निकलती हुई बोली थी। सुंबुल भी मसरूर सी बाहर निकल आई थी। आयमा चलती हुई अंदर आई थी। सुंबुल इर्द गिर्द निगाह दौड़ाने लगी। मेकअप से लबरेज चेहरे। आयमा, तुम्हारे घर में इतनी सारी लड़कियां हैं? वो ताज्जुब से बोली थी। हाँ, बहुत सारी हैं, और अब तो तुम भी आ गई हो। आयमा के चेहरे पर शातराना मुस्कुराहट थी। सुंबुल नासमझी से आयमा को देखने लगी। आयमा जुलेखा बेगम के कमरे में आ गई। ले, आपके लिए नया शिकार ढूंढ लाई हूँ। आयमा दरवाजा बंद करती हुई बोली। सुंबुल शशदर सी कभी आयमा को देखती तो कभी जुलेखा बेगम को। क्या मतलब आयमा? सुंबुल की कमजोर सी आवाज निकली थी। मतलब मेरी जान, अब तुम यहीं पर रहोगी, हमारे साथ हमारी महफिलों में रंग भरने की खातिर। आयमा मुस्कुराती हुई बोली। ये ये कौन सी जगह है? सुंबुल घबरा कर इन्हें देखने लगी थी। अभी तक तुम्हें अंदाजा ही नहीं हुआ, ये कोठा है, मतलब जानती हो ना, जहां मुजरे करवाए जाते हैं। जुलेखा बेगम बेहिसी से बोली थी। मुझे घर जाना है। सुंबुल दरवाजे की जानिब बढ़ती हुई बोली थी। ना मेरी जान, अब तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती, हमारे साथ रहना और मुजरे करना। आयमा बाईं आंख दबाती हुई बोली थी। सुंबुल होक ज़दा सी दोनों को देखने लगी। तुमने अब वापस जाना है? जुलेखा बेगम सुंबुल को नजरअंदाज करती हुई बोली थी। जी, एक लड़की है हॉस्टल में, रंग सफेद नहीं है लेकिन तैयार होकर कयामत लगती है, इसे काबू करना है और आसानी से ले आऊंगी मैं इसे। आयमा तय किया हुआ लाहे अमल बताती हुई बोली थी। जुनैरा नहीं आई अभी तक? आयमा सुंबुल पर एक नजर डालती हुई जुलेखा बेगम को देखने लगी। नहीं, अभी तक तो नहीं, लेकिन आने वाली होगी। अफसोस इसके हाथ कुछ भी नहीं लगा। जुलेखा बेगम तासुब से बोली थी। सुंबुल धीरे धीरे दरवाजे की जानिब बढ़ रही थी। बानी बाहर निकल और इसे लेकर जा। जुलेखा बेगम सुंबुल को घूरती हुई चिल्लाई थी। सुंबुल अपनी जगह पर मुंजमद हो गई थी। बानी बाहर निकली और इसे घसीटती हुई अंदर ले गई थी। सीन चेंज। शाह, आज हरायमा को इसके घर ले जाएं, इसकी अम्मी से मुलाकात की गर्ज से। मेहर शाह को देखती हुई बोली। मेहर, मुझे आज काम है ऑफिस में, किसी और दिन चली जाना। शाह ने टालने वाले अंदाज में कहा था। शाह प्लीज, मैंने इसे बोल दिया है, अब ऐसे मत करें, आपका ऑफिस भी तो शहर में ही है ना, हमें भी शहर ही जाना है, प्लीज। मेहर इसके हाथ थामती हुई बोली। ब्लैकमेलर हो तुम, शाह इसे खुद से करीब करता हुआ बोला। मेहर धीरे से मुस्कुराती। अच्छा ये बताओ, जो दवाई मैं देकर गया था कल तुमने ली थी? शाह इसके हाथ अपने हाथों में लेता हुआ बोला। जी मैंने ली थी, लेकिन तबीयत कुछ अजीब सी हो रही है। मेहर के चेहरे पर बेजारी थी। फिर ऐसा करेंगे, तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाऊंगा और हरायमा को इसके घर छोड़ देंगे, ठीक है?
शाह इसके बाल दुरुस्त करता हुआ बोला, ठीक है। मेहर इसके रोशन चेहरे को देखती हुई बोली। मेहर ने सर इसके शाने पर रख दिया। अभी भी मुझसे मोहब्बत नहीं हुई? शाह इसके बालों में हाथ फेरता हुआ बोला, नहीं। मेहर सपाट अंदाज में बोली, झूठ बोलती हो तुम मुझसे। शाह खफा खफा सा बोला था। मेहर ने बिना कुछ बोले आंखें मूंद ली थी। कुछ पल खामोशी की नजर हुए थे। तुम ठीक हो? शाह फिक्रमंद सा बोला। हम्म, ठीक हूँ। मेहर पीछे होती बोली, तुम चेंज कर लो फिर चलते हैं। शाह इसका मुंह थपथपाता हुआ बोला था। हरायमा आईने के सामने खड़ी चादर ओढ़ रही थी जब इसे दरवाजे पर दस्तक सुनाई दी। वो जल्दी से आईने के सामने से हटी और दरवाजा खोल दिया। सामने मेहर का चेहरा दिखा था जहां बला की नरमी थी। चलें? मेहर बगौर इसे देखती हुई बोली थी। जी आपी। वो बोलती हुई मेहर के अकब में चल दी। हरायमा के बताए गए एड्रेस पर इसे शाह ले आया था। यहाँ तो ताला लगा है। हरायमा शशदर सी बोली थी। क्या हुआ? मेहर कहती हुई बाहर निकली। पता नहीं अम्मी कहाँ चली गई। हरायमा की आंखों में नमी तैरने लगी। तुम ऐसा करो, हमसायों से पूछो, तुम्हें तो जानते होंगे ना। मेहर इसके शाने पर हाथ रखती हुई बोली। हरायमा आंखें मसलती हुई अपने घर के साथ वाले घर में दाखिल हो गई। मेहर शाह को सूरत हाल से आगाह करने लगी थी। आंटी, अम्मी कहाँ गई हैं? हरायमा अंदर आती हुई बोली। तुम कहाँ से आई हो? वो आंखों में हैरत समोए बोली थी। मम अम्मी अम्मी कहाँ हैं? घर में ताला लगा हुआ है। हरायमा इनका सवाल नजरअंदाज करती हुई बोली। हाय, तुम घर से भाग गई थी तो फिर वापस क्यों आई हो? अब तुम्हारे माँ बेचारी कहाँ ये सदमा बर्दाश्त कर पाती। वो तासुब से बोली थी। क्या मतलब अम्मी? शदीद गम से हरायमा के अल्फाज दम तोड़ गए। सर नफी में हरकत कर रहा था। आंसू टप टप इसके रुखसार को भिगो रहे थे। तुम्हारे जाने के बाद सारे मोहल्ले वालों ने इस बेचारी को खूब ताने दिए। और क्या था, तुम्हारी जुदाई और इस रुसवाई की ताब न लाते हुए वो इस दुनिया से चल बसी। वो अफसुर्दगी से बोली थी। बेगम किससे बातें किए जा रही हो? हरायमा ने चेहरा उठाकर इनके शोहर को देखा था। तुमने इस बेगैरत को घर में क्यों बुलाया है? जानती नहीं हो क्या इसकी वजह से हमारी बच्चियों पर भी बुरा असर पड़ेगा? निकलो तुम यहाँ से, चलो, शराफत से कह रहा हूँ वरना सारा मोहल्ला इकट्ठा कर लूंगा। वो जोर जोर से बोलने लगे थे। हरायमा जो पत्थर की मूरत बनी खड़ी थी, इनके चिल्लाने पर होश में आई और तेज तेज कदम उठाती हुई बाहर निकल गई। आइंदा अगर तुमने इसे घर में घुसाया तो खैर नहीं तुम्हारी। वो हुंकारा भरते हुए वापस कमरे में चले गए। हरायमा मरे मरे कदम उठाती हुई चल रही थी। मेहर इसके सुते हुए चेहरे को देखकर इसकी जानिब आई। क्या हुआ हरायमा, मालूम हुआ कुछ? मेहर इसे शानों से थामती हुई बोली। हरायमा नफी में सर हिलाने लगी। नहीं, नहीं आएंगी वो, अब कभी नहीं आएंगी। हरायमा आंसू बहाती हुई बोल रही थी। क्या मतलब? मेहर उलझकर इसे देखने लगी। चली गई वो, मैं आखिरी बार इन्हें देख भी ना सकी। हरायमा ने सिसकते हुए सर मेहर के शाने पर रख दिया था। मेहर की आंखों में भी नमी तैरने लगी थी। कुछ वक्त कबल वो भी इसी नौयत के कर्ब से गुजर रही थी।
मेहर इसका सर थपकने लगी। हराइमा को जैसे ही इर्द गिर्द का एहसास हुआ वो मेहर से अलग हो गई। दोनों हाथों से चेहरा साफ किया। मैं ठीक हूँ। हराइमा ने मुस्कुराने की सही की लेकिन मुस्कुरा ना सकी। अगर तुम ठीक नहीं हो तो हम घर। नहीं आपी मैं ठीक हूँ। आप मेरी वजह से अपना जाना मुल्तवी मत करें। आपकी तबीयत ज़्यादा अहम है। हराइमा इसके हाथ थामती हुई बोली। मेहर जानती थी वो ठीक नहीं है लेकिन अपनी तबीयत के पास वो भी मजबूर थी। ठीक है आ जाओ, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। मेहर गाड़ी की जानिब चलती हुई बोली। हराइमा खुद पर कफल लगाती हुई गाड़ी में बैठ गई। Scene change. अम्मी शावेज भाई अब वापस नहीं आएंगे? हर्रम मासूमियत से बोली। पता नहीं, शाह ने तो बोला था इसे कि जब समझ में आ जाए बात तो आ जाना घर। और वो बेअक्ल अभी तक वापस नहीं आया है, न जाने कहाँ मारा मारा फिर रहा होगा। वो फिक्रमंदी से बोली थी। हर्रम के सामने इस रात का मंजर घूम गया। अम्मी आप सोच रही हैं वो मारा मारा फिर रहा होगा, जबकि वो तो शायद घूम फिर रहा होगा। हर्रम तलखी से सोचने लगी। बाल कैसे खराब हो गए हैं तेरे। वो तेल उठाती हुई खफगी से बोली। कहाँ खराब हुए हैं अम्मी, सही तो हैं बिल्कुल। हर्रम मुंह बनाती हुई बोली। मैंने जीरो को बोला था देसी घी वाला पराठा बनाकर देगी वो तुझे, तू खाना, कैसी कमजोर सी हो गई है। वो तेल लगाती हुई बोली थी। अम्मी लस्सी नहीं पीऊंगी मैं। हरम नाक चढ़ाती हुई बोली। हल्की हल्की धूप दोनों को गर्माइश बख्श रही थी। बचपन में ग्लास भर भर कर पीती थी और अब तो तू नाक मुंह चढ़ाने लगी है। वो हर्रम के सर पर चपत लगाती हुई बोली थी। हर्रम धीरे से मुस्कुराने लगी। अम्मी मुस्तफ़ा भाई कहाँ गए हैं? सुबह से दिखाई नहीं दे रहे। हरम अपने हाथों को घूरती हुई बोली थी। रात से गया हुआ है, वापस ही नहीं आया है। दिन रात काम में ही लगा रहता है, न खाने का होश है न पीने का। दिखाई भी कैसे देंगे, आप लोग कौन सा बाहर निकलते हैं जो मालूम होगा। शावेज दहाड़ता हुआ आया था। क्या हो गया है, आते ही चिल्लाने लगा है। सोफशा बेगम खपकी से बोली थी। शावेज को देखकर हर्रम के चेहरे पर नागवारी दर आई थी। आप लोग यहाँ बैठे हैं और वो शहर में दो दो लड़कियों के साथ रंगरलियां मना रहा है। शावेज हंकारा भरता हुआ बोला। अक्कल तो ठिकाने पर है ना तुम्हारे, पापा ने सुन लिया तो बख्शेंगे नहीं। वो हर्रम को उठने का इशारा करती हुई बोली थी। बुला लें बाबा साई को, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, बल्कि मैं तो कहता हूँ मुस्तफ़ा भाई को भी बुला लें। वो ताव खाता हुआ बोला था। छोटे अकल से काम ले, क्यों घर में फसाद खड़ा कर रहा है। जोशा बेगम को इसकी अकल पर शुबा हुआ था। कमाल साहब चेहरे पर खफगी तारी किए इधर आ निकले थे। क्या हो रहा है यहाँ? वो गरजदार आवाज में बोले थे। शाह फोन को देखता हुआ घर में दाखिल हुआ तो आवाजें सुनकर वो भी यहीं चला आया था। भाई आ गए। भाई बताएं, क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? शावेज इसके पास आता हुआ बोला। शाह आईब्रो उचकाता हुआ इसे देखने लगा। भाई क्या आप आज सुबह दो लड़कियों के साथ अपनी गाड़ी में नहीं थे? शावेज इसकी आंखों में देखता हुआ मासूमियत से बोला। शाह संजीदगी से इसे देखने लगा। न चेहरे पर खौफ था न फिक्र। हाँ था मैं दो लड़कियों के साथ तो।
शाह सवालिया नजरों से इसे देखने लगा। शाहवेज गड़बड़ाकर इसे देखने लगा। इतनी साफ गोई की तवक्को इसे नहीं थी। शाह, ये क्या कह रहे हो तुम? कमाल साहब जब्त करते हुए बोले, बीवी है वो मेरी, बाबा साईं, इसमें क्या बुराई है? शाह भरपूर तमानियत से बोला। शाहवेज के चेहरे का रंग फक हो गया। क्या मतलब है तुम्हारा शाह? वो गुर्राए थे। निकाह किया है मैंने, कोई गुनाह नहीं किया। शाह की आवाज बुलंद होती गई थी। शाह रुक कर इन्हें देखने लगा। शाहवेज लब भींचे कभी शाह को देख तो कभी बाकी सबको। सब अपनी अपनी निशिस्त पर हक्का बक्का थे। फिर इसे यहाँ क्यों नहीं लाए? अब के वो नरमी से बोले थे, एक दो दिन तक लाने वाला था, लेकिन अब चूंकि सबको मालूम हो चुका है तो आज ही ले आऊंगा। शाह सांस खारिज करता हुआ बोला। कमाल साहब इस बात में सर हिलाने लगे। तुमने तो कहा था शादी नहीं करोगे, ज़ोफ़शा बेगम तीखे तेवर लिए बोली थी। शाह ने एक उचटती हुई निगाह इन पर डाली। अब ये किसको बीवी बना लिया है? वो हुंकारा भरती हुई बोली थी। बाबा साईं, समझाएं अपनी जोजा को, मैंने एक बेसहारा लड़की को अपनाया है, इसे लेकर आता हूँ। शाह कहकर वापस चला गया। ये तो अच्छी बात है, इसने किसी बेसहारा को सहारा दिया है, क्यों इसके पीछे पड़ी रहती हो? कमाल साहब गुस्से से गोया हुए। ज़ोफ़शा बेगम मुंह बनाती हुई चल दी। हरम बेयकीनी की कैफियत में घिरी हुई थी। शाहवेज बाहर को भागा था। भाई, शाहवेज इसे देखता हुआ बोला। शाह आईब्रो उचकाकर इसे देखने लगा। I am sorry भाई, शाहवेज निदामत से सर झुकाता हुआ बोला था। कोई बात नहीं, शाह ने मुस्कुराते हुए इसे गले से लगा लिया। किसी बहाने तो तुम घर आए, अब सुधर गए हो ना? शाह इसे अपने सामने करता हुआ बोला। जी भाई, वो सादतमंदी से बोला। अच्छी बात है, जाओ अंदर, मुझे जाना है। शाह इसका शाना थपथपाता हुआ बोला था। वो सख्ती करता था लेकिन शावेज से मोहब्बत भी बेहद करता था। हरम अपनी सोचों में गलता कमरे में आ गई थी। Scene change. हरायमा घर दाखिल होती हुई सीधी अपने कमरे में आ गई। आंसू जो वो कब से जब्त किए हुए थी तमाम बांध तोड़कर निकल आए। अम्मी, आप कैसे चली गई हैं मुझे छोड़कर? इस दुनिया में तन्हा मुझे छोड़कर कैसे जा सकती हैं आप? मेरा तो आपके सिवा कोई भी नहीं। हरायमा सर बेड पर रखे जमीन पर बैठी बिलख रही थी। वो दोहरी अजियत से गुजर रही थी। मैं तो आपको देख भी नहीं सकी, कितनी बदनसीब हूँ मैं अम्मी। देखें आखिरी बार आपका चेहरा भी ना देख सकी मैं तो। हरायमा हजियानी अंदाज में बोल रही थी। अम्मी क्यों चली गई हैं आप अम्मी? वो अपने हवास में नहीं थी, न जाने क्या क्या बोले जा रही थी। मेहर अलमारी में अपने कपड़े रख रही थी जब इसे आहट सुनाई दी। शाह तो अभी गए हुए हैं, फिर कौन हो सकता है? मेहर सोचती हुई बाहर निकल आई। मेहर ने अभी कमरे से बाहर कदम ही रखा था कि शाह ने इसका बाजू पकड़कर इसे अपने करीब कर लिया। शाह आप? मेहर की आंखों की पुतलियां फैल गई थी। डरा दिया मुझे आपने, मेहर खफगी से बोली। वो क्या है ना, मेरा दिल नहीं लग रहा था इसीलिए आ गया। शाह की आंखों में शरारत थी।
अच्छे से जानती हूँ मैं आपको, किसी काम से ही आए होंगे। बताएं अब। मेहर इसकी गिरफ्त में कसमसाई थी। तुम्हें लेने आया हूँ। शाह इसके कान के करीब सरगोशी करने लगा। मजाक कर रहे हैं ना? मेहर बेयकीनी की कैफियत में बोली थी। आज तक तुमसे मजाक किया है? शाह हैरत से बोला। अब जल्दी से पैकिंग करो और मेरे साथ चलो। शाह इसे आजाद करता हुआ बोला था। लेकिन शाह, हरायमा इसका क्या होगा? मेहर फिक्रमंदी से बोली। ऐसा करते हैं, इसे भी साथ ले जाते हैं, तुम्हारी बहन बनाकर कैसा ख्याल है? शाह दीवार से टेक लगाए मेहर को देखता हुआ बोला। ये भी ठीक है, इस तरह वो बेसहारा नहीं रहेगी। मेहर असबात में सर हिलाती हुई बोली। अच्छा बात सुनो। शाह के अल्फाज पर मेहर के बढ़ते हुए कदम थम गए। जी। वो चेहरा मोड़कर शाह को देखने लगी। मैंने सबको यही कहा है कि तुम्हारे आगे पीछे कोई नहीं था, इसीलिए तुमसे निकाह कर लिया है। तुम कोठे पर थी, इस बात का इल्म किसी को नहीं नहीं होना चाहिए, बाकी मैं संभाल लूंगा। शाह के लहजे में झिझक थी। मेहर खुद में सिमट गई थी। एक तल्ख हकीकत जिसे वो चाह कर भी नोच नहीं सकती थी। मेहर अपनी सोचें झटकती हुई कमरे में चली गई थी। शाह भी इसके पीछे ही कमरे में आ गया। कुछ ही देर में वो तीनों नफूस हवेली में खड़े थे। सोफशा बेगम कड़े तेवरों से मेहर और हरायमा को घूर रही थी। अम्मी, शाह घूरता हुआ बोला था। शाह की निगाहों का मफहूम समझकर वो मारिया की जानिब मुतवज्जा हो गई थी। मेहर शाह के पहलू में बैठी मुसलसल हाथ रगड़ रही थी। हरायमा भी सर झुकाए बैठी थी। शाह, मुझे अजीब लग रहा है। मेहर सरगोशी करने लगी थी। शाह ने इसे नजरों से तसल्ली दी। हो गई आप सबकी तशवीश, तो मैं अब कमरे में जाऊं? शाह खड़ा होता हुआ बोला। हाँ जाओ, हमें तो बहुत खुशी है तुमने बिन माँ बाप की बच्ची को सहारा दिया। कमाल साहब खुशी से चहके थे। मारिया ने बेचैनी से पहलू बदला। मेरी बहन से तो शादी की नहीं, ये पता नहीं कौन है जिसको उठा लाए हैं। वो कदूरत से बोली। शावेज की नजरें मेहर पर थी। दूधिया रंगत, खूबसूरत नकोश की मालिक, हल्की सी लिपस्टिक लगाए कयामत खेज लग रही थी। शावेज का दिल इस कातिल हसीना पर आ गया जो इसके दिल पर छुरियां चला रही थी। शाह ने मेहर को इशारा किया तो वो खड़ी हो गई। हरम, तुम हरायमा को अपने कमरे में ले जाओ। शाह हरम को देखता हुआ बोला था। जी भाई, हरम कहती हुई खड़ी हो गई। इसे ये घबराई घबराई सी लड़की अच्छी लगी थी, जो ना के हसीन बल्कि मासूम भी मालूम हो रही थी। एक हफ्ता खामोशी से बीत गया। मेहर शाह के हमरा इसकी ख्वाबगाह में थी। आज हमारा वलीमा है, शाह मेहर के सरहाने बैठता हुआ बोला था, जो अभी नींद से जागी थी। मेहर के लब धीरे से मुस्कुराने लगे। शाह, एक बात पूछूं? मेहर ने दिमाग में सर उठाने वाले सवाल को आज पूछने का कसद कर ही लिया था। हाँ पूछो। शाह इसके बालों में हाथ फेरता हुआ नरमी से बोला। शाह, क्या आपको मुझसे मोहब्बत है? मेहर इसकी आंखों में देखती हुई बोली। शाह को इस सवाल की तवक्को नहीं थी। मैं नहीं जानता मेहर, लेकिन सच कहूं तो तुमने जो खुशी मुझे दी है ना, ये सब इसके बाद हो रहा है। मेरा खुद में तगीर व तब्दील लाना, तुम्हें इज्जत देना, शायद तुमसे मोहब्बत हो रही है। शाह साहब कोई से बोला था। और अगर आपको ये खुशी ना मिलती या फिर कुछ गलत हो गया फिर? मेहर के दिल में वसवसों ने जन्म ले रखा था।
जो हुआ नहीं, जो होना नहीं है, इसको सोचकर क्यों खुद को हलकान कर रही हो? मैं तुमसे सिर्फ वफा चाहता हूँ, बस और कुछ भी नहीं। जिस दिन तुमने मुझसे बेवफाई की, इस दिन शाह तुम्हें अपनी जिंदगी से बेदखल कर देगा। शाह के लहजे में चट्टानों की सी सख्ती थी। मेहर का दिल मानो किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। शाह, मैं मरते दम तक आपके साथ वफा निभाऊंगी। मेहर इसके गर्म हाथ अपने नाजुक हाथों में लेती हुई बोली। मेरी एक बात माननी होगी तुम्हें। शाह बगौर इसे देखता हुआ बोला। क्या? मेहर सवालिया नजरों से इसे देखने लगी। नमाज पढ़ा करो, मैं चाहता हूँ हमारी औलाद भी नेक हो। शाह धीरे धीरे बोल रहा था। मेहर असबात में सर हिलाने लगी। हरम बार बार फोन देख रही थी, लेकिन वो हर बार की मानिंद खामोश था। अजलान, तुम मुझे भूल गए हो ना? हरम खफा खफा सी बोली। इस दिन के बाद से तुमने मुझसे एक बार भी बात नहीं की। वो खुद कलामी कर रही थी। अजलान की दूरी हरम को इसके करीब ला रही थी। जितना वो इसके ख्याल को झटकती, इतनी शिद्दत से वो याद आने लगता। इस पर सितम ये कि वो खुद भी लापरवाह बना हुआ था हरम की जानिब से, और हरम को ये बात तीर की मानिंद चुभ रही थी। हरम ने बेध्यानी में हरायमा को देखा जो नमाज पढ़ रही थी। कुछ लोग कितने बेबस होते हैं ना, माँ बाप इतनी जल्दी चले जाते हैं और वो कुछ नहीं कर पाते। हरम अफसरदगी से सोच रही थी। और हमें देखो कितनी नियामतें मिली हैं, इतना प्यार मिला है। हरम को खुद पर रश्क आने लगा था। सच में इंसान खुद से नीचे देखे तो मालूम होता है कि अल्लाह ने इसे कितनी नियामतों से नवाजा है। ऊपर देखेगा तो हमेशा नाशुक्री करेगा। शुक्र करना है तो खुद से नीचे वालों को देखो जो न जाने कितनी महरूमियों में भी जी रहे हैं, लेकिन फिर भी जबान पर शिकवा नहीं। छुट्टियां खत्म हो गई तो आप शहर चली जाएंगी? हराइमा की आवाज ने हर्रम को अपनी सोच के महवर से निकाला था। हाँ हाँ, फिर मैं हॉस्टल चली जाऊंगी। हर्रम उदासी से बोली। आप एमबीए कर रही हैं ना? हराइमा नरमी से इस्तफसार कर रही थी। हरम असबात में सर हिलाने लगी। मैं भी एमएससी कर रही थी। हराइमा तासुब से सोचने लगी। कहाँ गुम हो गई? वो हराइमा की आंखों के सामने हाथ लहराती हुई बोली। कहीं नहीं, मैं सोच रही थी आपी के वलीमे के लिए तैयारी शुरू कर दें। हाँ ठीक कह रही हो, आ जाओ अम्मी के पास चलते हैं। हरम मसरूर सी बोली थी। शावेज, तुम्हें पहले भी बता चुका हूं मैं, आज फिर से बता रहा हूँ। बुरहान से तनाज़ा जायदाद पर हुआ था, इसीलिए इससे बोल चाल बंद है, और तुम भी समझ जाओ। शाह जब्त करता हुआ बोला। बस एक सवाल भाई। शावेज मजलूमियत से बोला था। पूछो। शाह बेजारी से बोला। झगड़ा सिर्फ जायदाद के ऊपर हुआ था ना, तो फिर इतनी कदूरत अच्छी बात नहीं है। बुरहान सुलह का कह रहा है, हमें भी हाथ बढ़ाना चाहिए ना, न कि पुरानी बातों को लेकर बैठे रहें। शावेज ने लंबी चौड़ी वजाहत पेश की। हो गया, अब दोबारा बहस नहीं होगी। वो लोग मिलनसार नहीं हैं। ऐसे लोगों से दूरी ही अक्लमंदी का तकाजा है। शाह जब्त करता हुआ बोला। ठीक है भाई। शावेज मुंह बसोरता हुआ चल दिया। जो हकीकत है तुम्हें नहीं बता सकता मैं। शाह सांस खारिज करता हुआ बोला।
Scene change. आयमा, ये लड़की तो बिल्कुल बेकार है जो तुम लाई हो, जुलेखा बेगम मुंह बनाती हुई बोली थी। बेगम साहिबा रानी को बोले, वो सिखा देगी ना मुजरा करना। आयमा हल पेश करती हुई बोली, रानी को ही बोला था सिखाने को, लेकिन जरा मजा नहीं है इसमें। हाय, मेहर होती थी, क्या रक्स करती थी, लोग इसके शहर में जकड़ जाते थे। जुलेखा बेगम आह भरती हुई बोली थी। मेहर के नाम पर आयमा के चेहरे पर तलखी दर आई थी। ठीक है बेगम साहिबा, इससे जो मर्जी काम ले, एक लड़की है मेरी नजर में, इससे आप खुश हो जाएंगी। आयमा कहती हुई खड़ी हो गई। जुनेरा से सीख, देख इस हरायमा को पकड़ कर लाई थी, लेकिन वो कमबख्त न जाने कहाँ गायब हो गई। वो पान मुंह में डालती हुई बोली। आयमा जल भुन कर बाहर निकल आई थी। कभी जुनेरा तो कभी मेहर, हम तो किसी गिनती में ही नहीं है। वो हंकारा भरती हुई चलने लगी। Scene change. सबको मसरूफ देखकर हरम छत पर आ गई। हरायमा के बाद वो अजलान को फोन नहीं कर सकी थी, इसीलिए ये मौका गंवाना नहीं चाहती थी। अजलान औंधे मुंह लेटा हुआ मूवी देख रहा था। ये एक एक्शन मूवी थी और अजलान के चेहरे पर बेजारी थी। वो सिर्फ वक्त गुजारी के लिए देख रहा था। फोन की रिंग सुनाई दी तो हाथ मारकर बेड से फोन उठाया। हरम का नाम जलता बुझता हुआ देखकर लब मुस्कुराने लगे। ओ, तो मैडम को मेरी याद आ ही गई, अभी खबर लेता हूँ। अजलान शरारत से बोलता हुआ हैंड फ्री लगाने लगा। हेलो। हरम की हल्की सी आवाज उभरी थी। जी कौन? अजलान अनजान बनता हुआ बोला। हरम ने फोन कान से हटाया और नंबर देखने लगी। नंबर तो अजलान का ही है फिर? हरम फोन कान से लगाए हुए सोचने लगी। क्या ये नंबर अजलान का है? हरम ने घबराते हुए इस्तफसार किया था। जी नहीं, आपकी तारीफ? अजलान लब दबाए हुए इसके जवाब का मुंतजिर था। मैं मैं कोई नहीं। हरम परेशानी से गोया हुई थी। इससे पहले कि हरम फोन रखती अजलान बोल पड़ा, कोई नहीं हो तो फिर अपने शोहर को कैसे फोन किया? अजलान के चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट अहाता किए हुए थी। अजलान तुम हो? हरम ने तस्हीक करना चाहिए। जी हाँ मैं हूँ। इतने दिनों बाद फोन करोगी तो भूल ही जाऊंगा ना, वो खफगी से बोला था। तुमने भी तो दोबारा फोन नहीं किया। हरम मुंह बनाती हुई बोली। मुझे ये बताओ तुम कहाँ हो? घर में? हरम मासूमियत से बोली। बेवकूफ, मेरा मतलब इतने दिनों से कहाँ गायब थी? अजलान जाने अनजाने शिकवा कर ही गया था। हरम लब दबाए सोचने लगी। तुम्हें मालूम है मैं तुमसे बदले लेने के नए नए तरीके सोचता हूँ रोज। अजलान उठकर बैठ गया। दिल इस दुश्मन जान को देखने पर उकसा रहा था। किस बात का बदला? हरम की पेशानी पर बल पड़ गए। भूल गई तुम जाने से पहले मेरा पेपर। अच्छा वो, हरम याद आने पर बोली थी। बिल्कुल, मैं तो सोच रहा था तुम्हें स्विमिंग पूल में फेंक कर बिजली की तार गिरा दूंगा, ये ज्यादा आसान है। अजलान महजूज होता हुआ बोला। हाय अजलान, तुम मुझे मारने के मंसूबे बनाते रहे हो। <laughs> हरम सदमे से बोली थी। हरम, अजलान का लहजा बदला। हरम शिशदर सी रह गई थी। मैं सुन रही हूँ, हरम लब काटती हुई बोली। वीडियो कॉल पर आओ। अजलान ने अपने दिल के सामने घुटने टेक दिए। वीडियो कॉल क्यों? हरम उछल पड़ी। वैसे ही मेरा दिल कर रहा है, अजलान जज्बात से चूर लहजे में बोल रहा था। हरम खामोश होकर लब काटने लगी। दिल इसका भी चाह रहा था अजलान को देखने का, लेकिन अजीब भी लग रहा था। तुम आ रही हो या मैं आऊं? अजलान काफी देर बाद बोला। हरम जैसे होश में आई थी। न नहीं, मैं करती हूँ ना कॉल, तुम क्यों आओगे? हरम घबराती हुई बोली। अजलान ने मुस्कुराने पर इक्तफा किया। एक मिनट बाद हरम की वीडियो कॉल आने लगी थी। अजलान ने एक लम्हे की ताखीर किए बिना कॉल अटेंड कर ली। हरम का चेहरा झुका हुआ था। अजलान चंद सेकंड इसे देखता रहा। बिलाशुबा तैयार होकर वो कयामत लगती थी। तुम्हें मुंह दिखाई नहीं देने लगा हूं मैं। अजलान का अंदाज मजाकिया था। हरम ने निगाहें उठाकर खफगी से देखा। अजलान बिना शर्ट के बैट ग्राउंड से टेक लगाए हुए बैठा था। हरम ने फौरन से निगाहें झुका ली। अजलान इसकी नजरों का मफहूम समझकर मुस्कुराने लगा। ये बताओ इतना तैयार क्यों हुई हो? मैं तो यहाँ बैठा हूँ। अजलान आईब्रो उचकाकर बोला। वो मेरे भाई का वलीमा है आज। हरम दाएं बाएं देखती हुई बोली। बड़ी बेमुरव्वत हो, भाई के वलीमे में शोहर को नहीं बुलाया? अजलान बुरा मान गया था। मैं कैसे बुलाती तुम्हें, भाई ने मुझे जान से मार देना था। हरम तासुब से बोली। अच्छा अब ऐसा करो, मुझे चावल भेजो अपने भाई के वलीमे के, शादी पर तो तुमने बुलाया नहीं। अजलान खफा खफा सा बोला। मैं कैसे भेजूं? हरम मुंह खोले इसे देखने लगी, लेकिन साथ ही नजरें झुका ली। खुद देने आओ, और अगर तुम ना आई तो देखना खैर नहीं है तुम्हारी। अजलान खुरी से नवाजता हुआ बोला। हरम को मानो सांप सूंघ गया था। अजलान मैं कैसे आ सकती हूँ, तुम खुद सोचो। हरम अफसरदगी से बोली। अच्छा मुलाजिम है ना घर में? हरम अज़बात में सर हिलाने लगी। इनके हाथ भेज दो। अजलान लब दबाए मुस्कुराहट रोकता हुआ बोला। नहीं, मेरा मतलब भाई पूछेंगे कि किसके घर भेज रही हो, और अगर इन्हें मालूम हो गया तो? हरम फिर से निगाहें उठाकर इसे देखने लगी। बस मालूम हो गया मुझे, तुम चावलों की भूखी हो, मैंने कौन सा सारी देगें मांग ली थी? अजलान मुंह बनाता हुआ बोला। नहीं अजलान, कसम से ऐसा नहीं है, मैं तो पूरी देग भी दे दूं, मेरे हिस्से का भी तुम खा लो चाहे, लेकिन मसला भेजने का है। वो मासूमियत से बोली। अजलान हंसता हुआ इसे देखने लगा। अजलान प्लीज शर्ट पहन लो। हरम इल्तजाइया अंदाज में बोली। क्यों, ऐसे क्या मसला है? अजलान इसकी हिचकिचाहट से लुत्फ ले रहा था। हरम ने अभी तक इसे नजर भर कर भी नहीं देखा था। हरम खामोश रही थी। जब तुम मुझे शर्ट लाकर दोगी मैं तभी पहनूंगा शर्ट। अजलान जिद्दी अंदाज में बोला। हाँ? हरम मुंह खोले इसे देखने लगी। अच्छा मैं वापस जाकर ला दूंगी, अभी तो पहन लो। अजलान बिना कुछ कहे कैमरे के सामने से हटा। वापस आया तो बदन शर्ट से पोशीदा था। हरम ने सुख का सांस लिया था। अब बोलो, भेज रही हो चावल या मैं खुद लेने आऊं? अजलान चेहरे पर संजीदगी तारी करते हुए बोला। अजलान तुमने कभी चावल नहीं खाए क्या? हरम मुतहैयर सी बोली। खाए हैं, लेकिन तुम्हारे भाई के वलीमे के तो कभी नहीं खाए।
अजलान का मूड फ्रेश हो गया था। हरम रोने वाली शक्ल बनाए इसे देखने लगी। अजलान, शायद कोई आ रहा है, मैं बाद में बात करूं। हरम इजाजत तलब नजरों से इसे देखने लगी। इस एक नजर में हरम ने अजलान को अपनी आंखों में मुकीद कर लिया था। हाँ जाओ। अजलान के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। हरम ने मुस्कुराते हुए खुदा हाफिज बोला और फोन बंद कर दिया। चेहरा मोड़कर अकब में देखा तो कोई भी नहीं था। शुक्र है किसी ने नहीं देखा। हरम सांस खारिज करती हुई जीने उतरने लगी थी। शाह और मेहर दोनों एक साथ सोफे पर बैठे थे। शाह के चेहरे पर फीकी सी मुस्कुराहट थी। आदिल को देखकर शाह स्टेज से उतर गया था। मेहर ने चेहरा उठाकर इसे देखा जिसकी पुश्त मेहर की जानिब थी। हरम भी स्टेज पर आ गई। भाभी, आपने खाना खा लिया? हरम इसके पहलू में बैठती हुई बोली। मेहर नफी में सर हिलाने लगी। चलें फिर मैं खिला देती हूँ। हरम खुश दिली से बोली। हरम दरअसल शाह ने कहा था ये सब नहीं खाना, जो डॉक्टर ने डाइट बताई है वही सब खाना है। मेहर इसे देखती हुई बोली। चले कोई बात नहीं, मुझे तो बहुत बेसब्री से अपने भतीजे या भतीजी का इंतजार है। हरम इश्तियाक से बोली थी। मेहर इसे देखकर मुस्कुराने लगी। शावेज कुछ फासले पर खड़ा मेहर को अपनी निगाहों के हिसार में लिए हुए था। शावेज की नजर न चाहते हुए भी मेहर पर ठहर जाती। मेहर के हुस्न पर तबसरे तमाम रिश्तेदार ही कर रहे थे, वो तो फिर एक मर्द था। शावेज ने अपने फोन में मेहर की एक तस्वीर नजर बंद कर ली। लब धीरे से मुस्कुराने लगे। भाई कहाँ से ढूंढ कर लाए हो आप मेहर को, काश मुझे मिल जाती। शावेज आ भरता हुआ हसरत से बोला। यार तू मेहर को हवेली ले आया है? आदिल जितना हैरान होता इतना ही कम था। वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है, जाहिर सी बात है इसे हवेली ही लेकर आना था। शाह पुरसुकून अंदाज में बोला। लेकिन शाह वो एक Tawaif है, तू कैसे इसे अपनी बीवी का दर्जा दे सकता है? आदिल शशदर सा बोला। पहले मैं भी Tawaif समझता था, लेकिन अब वो मेरी बीवी है, मेरी फैमिली। और आदिल याद रखना, आज तूने इसे Tawaif बोल दिया है, अगली बार मैं हरगिज भी बर्दाश्त नहीं करूंगा। शाह के चेहरे के तासुरात बदले थे और सख्ती ऊद आई थी। तो मोहब्बत करता है मेहर से? आदिल अब संभल कर बोला। मैं नहीं जानता, लेकिन इसकी गैर मौजूदगी खलती है मुझे, कुछ अधूरा अधूरा सा लगता है। शाह ने चेहरा मोड़कर मेहर को देखा जो सर झुकाए बैठी थी। और इसके साथ? आदिल बगौर इसका चेहरा देखता हुआ बोला था। इसके साथ मानो सब मुकम्मल हो गया है। शाह मुस्कुराता हुआ बोला। शाह क्या वो वफादार साबित होगी? क्योंकि जिस जगह से वो आई है वहां तो। आदिल ने इसे देखते हुए बात अधूरी छोड़ दी। फिलहाल इसके अलावा और कोई चारा नहीं, मैं अपने बच्चे को एक नॉर्मल जिंदगी देना चाहता हूँ। शाह शाने उचकाता हुआ बोला था। और अगर सबको मालूम हो गया कि वो कोठे से आई है फिर? आदिल Tawaif बोलने से गुरेज बरत रहा था। जब ऐसा होगा देखा जाएगा। शाह ने इसे टालना चाहा था। आदिल इसकी बात का मफहूम समझता हुआ अज़बात में सर हिलाने लगा। अरे ये तो Tawaif है। हाय हाय देखो शाह खानदान ने एक Tawaif को अपनी बहू बना लिया। शाह की समात से वो आवाज टकराई।
वो खातून तकरीबन चिल्लाने वाले अंदाज में बोली थी और शाह के साथ साथ कई मेहमानों ने सुना था। चेहरे पर चट्टानों की सी सख्ती ऊद आई थी। शाह पेच व ताब खाता हुआ इस औरत के पास आया। क्या कहा है आपने? शाह जब्त करता हुआ बोला। कुछ नहीं, बस दुल्हन को देख रहे थे। वो गड़बड़ा कर बोली थी। अभी एक मिनट पहले मेरी बीवी को क्या कहा? शाह तेश में बोला था। यही कि वो लड़की Tawaif है। कुछ सोचकर वो खातून बोली थी, अच्छा मेरी बीवी Tawaif है, मतलब आप भी Tawaif हैं? शाह सीने पर हाथ बांधता हुआ बोला। इस औरत को आग ही लग गई थी शाह की बात पर। मुझे Tawaif कैसे कह सकते हो? वो दांत पीसती हुई बोली। एक Tawaif को दूसरी Tawaif ही जान सकती है ना? आप में से कोई जानता है? शाह टेबल पर विराजमान दूसरी ख्वातीन को देखता हुआ बोला। सबके सर नफी में हिल रहे थे। चौधरी साहब ने मुझे बताया है। वो गुस्से से गोया हुई थी। ओ, मतलब चौधरी साहब कोठे पर जाते हैं, जबरदस्त। जहां तक मेरा ख्याल है इज्जतदार लोग इस जगह पर नहीं जाते, ऐसा ही है ना? शाह इस औरत को घूरता हुआ बोला। आस पास लोग इनकी जानिब मुतवज्जा हुए थे। ज़ौफ़शा बेगम पेशानी पर बल डाले इसी जानिब चली आई थी। मेरे शोहर पर कैसे इल्जाम लगा सकते हो तुम? वो तकरीबन फट पड़ी थी। तो आप मेरी बीवी पर कैसे इल्जाम लगा सकती हैं? शाह टेबल पर हाथ मारता हुआ चिल्लाया। शादी में आए हैं ना, खाना खाएं और घर को जाएं, और अपने शोहर से कहना अगली बार कोठे पर जाए तो सबूत लेकर आए मेरी बीवी के खिलाफ। शाह चबा चबा कर बोलता हुआ पीछे हो गया। ज़ौफ़शा बेगम शशदर सी इन्हें सुन रही थी। मेहर गाहे बगाहे नजरें शाह पर डाल रही थी और इस हंगामे से भी बखूबी वाकिफ थी। मेहर का दिल खून के आंसू रो रहा था। धड़कनें बेतरतीब हो रही थी। जिस बात का खौफ था वही हो रहा था। मेहर की आंखें छलक पड़ी। न जाने क्यों, शायद वो कमजोर हो रही थी। शाह मेहर की जानिब आ रहा था। आंखें सुर्ख अंगारा बनी हुई थी। मेहर को पहली बार शाह से खौफ महसूस हो रहा था। चलो मेहर, शाह इसका बाजू पकड़ता हुआ बोला था। मेहर चेहरा उठाकर इसे देखने लगी। शाह को इसकी आंखों में आंसू अच्छे नहीं लग रहे थे। उठो, अंदर चलें। शाह ने इसे फिर से नरमी से मुखातिब किया। मेहर लहंगा संभालती हुई खड़ी हो गई। शाह इसका हाथ थामे चलने लगा था। इन दोनों को देखकर सब चहमगोइयां कर रहे थे। शाहवेज लाताल्लुक सा खड़ा था, जबकि हर्रम और मारिया ठिठक गई थी। हराइमा भी सबसे नजर बचाती हुई अंदर चली गई। मेहर, क्या हुआ है, क्यों रो रही हो? शाह इसका चेहरा हाथों में लेता हुआ बोला था। इससे कबल के मेहर कुछ बोलती, ज़ौफ़शा बेगम चिल्लाने लगी। शाह, तुम एक Tawaif को उठा कर लाए हो? शाह नागवारी से चेहरा मोड़े इन्हें देखने लगा। आप इस जाहिल औरत की बात सुनकर मेरी बीवी को Tawaif बोल रही हैं? शाह खतरनाक तेवर लिए आगे बढ़ा। मेहर का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। हम इज्जतदार लोग ऐसी बेहया लड़कियों को अपने घर की बहुएं नहीं बनाते। वो मेहर पर हिकारत ज़दा नजर डालती हुई बोली, अम्मी अपने अल्फाज पर गौर करें, मुझे मजबूर मत करें कि मैं आपसे सख्ती से बात करूं। शाह जब्त करता हुआ बोला। शहरयार अकब में दिखाई दिया। क्या कर लोगे तुम बताओ, और इसे फारिग करो अभी के अभी। सारे खानदान में जलील करवाना है क्या हमें? वो कहर बरसाती नजरों से मेहर को देख रही थी।
बीवी है मेरी, इज्जत से बात करें। शाह इनके बाजू पकड़ता हुआ बोला। वो जो मेहर की जानिब बढ़ रही थी, शाह को देखने लगी। अम्मी, आप ये क्या कर रही हैं? शहरयार ने मदाखलत की। क्या मतलब क्या कर रही हैं? तुमने सुना नहीं है, ये मनहूस एक Tawaif है, वो हिकारत से बोली। शहरयार शाह के तासुरात देखकर घबरा गया। आप चलिए मेरे साथ और खामोश रहना है, अब मैं बता रहा हूँ। शहरयार इन्हें बाहर ले जाता हुआ बोला। मेहर का चेहरा आंसुओं से तर हो चुका था। वो जानती थी यही सब होगा, इसे कभी इज्जत नहीं दी जाएगी और अब तो शायद इसका रिश्ता भी खत्म हो जाए। काश आप मुझे ना खरीदते शाह, मेहर कर्ब से बोली। रूह को दी जाने वाली अजियत का कोई एहसास नहीं होता, ना ही कोई मदावा। मेहर, तुम क्यों ये सब सोच रही हो? मैं हूं तुम्हारे साथ, फिर क्यों फिक्र कर रही हो? शाह इसे बाजुओं से पकड़ता हुआ बोला। मेहर अश्क बहाती हुई नफी में सर हिला रही थी। शाह, आप किस किस को खामोश करवाएंगे और कब तक? मेहर दर्द भरी निगाहों से इसे देखने लगी। मेहर, मेरी बात सुनो। शाह तहम्मुल से बोला। शाह, मुझे आज़ाद कर दें, ख़त्म कर दें इस रिश्ते को, मेरे पास अपने घर वालों से मत लड़ें। मेहर हिज़यानी अंदाज में बोल रही थी। सर नफी में हिल रहा था। मुतवातर आंसू गुलाब की पंखुड़ियों की मानिंद रुखसार को भिगो रहे थे। मेहर की तकलीफ देखकर शाह को भी तकलीफ हो रही थी। मेहर ने इसके हाथ हटाए और बाहर की जानिब कदम बढ़ाने लगी। मेहर, मेरी बात सुनो, पागल मत बनो। शाह बोलता हुआ इसके पीछे लपका। मेहमान वापस जा रहे थे। शाहवेज चेहरे पर बेजारी सजाए हवेली से बाहर निकल आया। गाड़ी में बैठा और जन से भगा ले गया। क्या हुआ, खैरियत है? इतनी जल्दी में क्यों बुलाया है? बुरहान इसे गाड़ी से उतरता हुआ देखकर बोला। यार, आज भाई का वलीमा था। शाहवेज उदासी से बोला। शाह का वलीमा? बुरहान ने ज़ेरे लब दोहराया। शाहवेज इस्बात में सर हिलाने लगा। शादी कब हुई है और वलीमा कब? बुरहान हैरान हुए बिना न रह सका। शाहवेज ने मुख्तसर मेहर के मुतालिक बताया। अब तो मुझे भी यही लग रहा है कि भाई मेहर को कोठे से लाए हैं। शाहवेज सपाट अंदाज में बोला। इंटरेस्टिंग, शाह ने शादी कर ली, वो भी एक Tawaif से। बुरहान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। यार, मुझे मेहर से मोहब्बत हो गई है। शाहवेज शिकस्त खुर्दा सा बोला था। बुरहान पेशानी पर बल डाले ताजुब से इसे देखने लगा। शाह की बीवी से? बुरहान ने तस्दीक करना चाही थी। शाहवेज इस्बात में सर हिलाने लगा। मेहर को देखोगे ना, बस सब कुछ भूल जाओगे यार। मुकम्मल हुस्न है, वो ऐसी आफत के बस दिल के टुकड़े टुकड़े कर देती है। शाहवेज घायल सा बोला था। कैसी आफत है, मुझे भी दिखाओ फिर। बुरहान तजस्सुस से बोला। शाहवेज ने फोन निकाला और मेहर की तस्वीर सामने कर दी। बुरहान की आंखों में पसंदीदगी का अंसर था।
है तो कमाल, लेकिन Tawaif लगती नहीं है। बुरहान बगौर इसका जायजा लेता हुआ बोला। शाहवेज के चेहरे पर खौफ के साए मंडलाने लगे। क्या हुआ? बुरहान फोन से नजरें हटाकर इसे देखता हुआ बोला, यार मुझे मेहर चाहिए। अपने ही घर में इसे चलता फिरता देखूं, लेकिन भाई के साथ। वो बोलता हुआ नफी में सर हिलाने लगा। शाह से बात करो, शायद तलाक। वो भाई के बच्चे की मां बनने वाली है। दूसरी बात, भाई इससे मोहब्बत करते हैं। आज सबसे जिस तरह से लड़ाई की है इन्होंने सबको बावर करा दिया है। वो तासुब से बोला, जो चीज ना मिले इसे छीन लो। बुरहान के चेहरे पर शातिराना मुस्कुराहट थी, जिसे रात के अंधेरे के बाद शाहवेज देख नहीं पाया था। कैसे? शाहवेज बेचैनी से बोला था। पहले इनका बच्चा जाया करवा दो, फिर बाद की बाद में देखी जाएगी। बुरहान तमानियत से बोला। शाह अब तो तुम नहीं बचते, बुरहान तमस्खुराना अंदाज में बोला, लेकिन आवाज इतनी आहिस्ता थी कि बामुश्किल बुरहान सुन सका, तो शाहवेज के सुनने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अब तुम घर जाओ और किसी को मालूम नहीं होना चाहिए कि तुम मुझसे राब्ते में हो, समझ गए ना? बुरहान इसका शाना थपथपाता हुआ बोला। शाहवेज मायूसी से देखता हुआ गाड़ी में बैठ गया। Scene change. Zulekha बेगम चलती हुई जुनैरा के कमरे में आ गई थी। जुनैरा तासुब से फोन को देख रही थी। जुनैरा, चल तैयार हो जा, आखिर में तो मुजरा करेगी। जुलेखा बेगम बोलती हुई बैठ गई। मैं नहीं कर रही बेगम साहिबा, वो मुंह बनाती हुई बोली। हाय हाय, क्यों नहीं करना है तूने? फिर वापस चली जाएगी, चल उठ। आजकल कमाई भी बहुत कम हो गई है, फिर तुम दोनों पर भी अलग खर्चा हो रहा है। वो खफगी से बोली थी। बेगम साहिबा, मैं आज नहीं कर रही क्योंकि मेरा दिल नहीं कर रहा, अब मुझ पर दबाव मत डालना। वो फोन को घूरती हुई बोली। कहीं दिल विल तो नहीं लगा लिया है शहर में? जुलेखा बेगम जांचती हुई नजरों से इसे देखती हुई बोली। हमारा दिल लगाने को बेशुमार मर्द मौजूद हैं, फिर क्या जरूरत है दिल लगाने की? जुनैरा इस्तिहाजा हंसी थी। ये गलती करना भी मत, क्योंकि एक Tawaif को ना कोई अपनाता है और ना ही कोई इज्जत देता है। वक्त गुजारी के लिए साथ रह लेगा, लेकिन बीवी का दर्जा कभी नहीं देगा। वो आईना दिखाने लगी थी। जुनैरा तलखी से मुस्कुराने लगी। जानती हूँ इस हकीकत से मुंह कैसे मोड़ सकती हूँ। वो आ भरती हुई बोली। चल फिर उठ जा, शाबाश मेरी जान। जुलेखा बेगम नरमी से बोली थी। अब वापस जाऊंगी तो एक जबरदस्त किस्म की लड़की ला कर दूंगी, इसीलिए मुझे तंग मत करें। जुनैरा लिहाफ मुंह पर ओढ़ती हुई बोली। जुलेखा बेगम किलस कर बाहर को चल दी थी। मेरी ही शह पर दंदनाती फिरती हैं, सबको खींच कर रखना पड़ेगा। वो हुंकारा भरती हुई चलने लगी। Scene change. मेहर मेरी बात सुनो, शाह इसके अकब में चलता हुआ बोला। मेहर आंसू बहाती दरवाजे की जानिब बढ़ रही थी। शाह ने इसकी कलाई थाम ली। मेहर चेहरा मोड़े इल्तजाइया नजरों से इसे देखने लगी। शाह बिना कुछ बोले चलने लगा। शाह मुझे जाने दे। मेहर इसके हमरा चलती हुई बोली। अब तुम खामोश रहोगी, शाह जीने चढ़ता हुआ बोला। मेहर की पायल की छाप सुनाई दे रही थी। शाह कमरे की बजाय छत पर आ गया। मेहर आंसू बहाती हुई इसे देख रही थी। शाह ने हाथ बढ़ाया और मेहर के रुखसार से आंसू चुनने लगा।
शाह के लम्स पर मेहर ने आंखें बंद कर ली थी। शाह ने इसे खुद से करीब किया था। मेहर, मैं तुम्हें छोड़ नहीं सकता। ये बात अपने पल्लू से बांध लो, चाहे मुझे सारी दुनिया से लड़ना पड़े, लेकिन मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा। रात के अंधेरे में फलक पर टिमटिमाते हुए सितारे के हमरा खामोशी में वो धीरे धीरे सरगोशी कर रहा था। क्यों शाह? मेहर तड़प कर इसे देखने लगी। मैं तुमसे बेहद मोहब्बत करता हूँ मेहर, तुम्हारे बिना जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तुम मेरी रूह का हिस्सा बन गई हो, जिसे मैं चाह कर भी खुद से जुदा नहीं कर सकता। शाह धीरे धीरे मेहर की बेकरार धड़कनों को करार बख्श रहा था। मेहर खामोशी से इसे सुन रही थी। शायद वो इसे सुनना चाहती थी। सच कहूंगा, तुमसे पहले मेरा ऐसा इरादा नहीं था, लेकिन अब तुम्हें खुद से अलग करना नामुमकिन। मेहर, दुनिया की फिक्र मत करो, जब मैं तुम्हारे साथ हूँ फिर क्यों फिक्र करती हो? मेहर ने अपनी पेशानी शाह के बाएं रुखसार से टिका दी थी। हवाएं रुख बदल रही थी, जज्बात बदल रहे थे। फलक की चादर पर बिखरे सितारे और महताब भी मुस्कुरा रहा था। अपनी रोशनी से तारीक दीवारों को मुनव्वर कर रहा था। अपने दिल में ये ख्याल कभी मत आने देना कि शाह तुम्हें छोड़ देगा। शाह सारी दुनिया को छोड़ सकता है, लेकिन तुम्हें नहीं। मेहर की आंखों से दो अश्क टूट कर शाह की गर्दन पर आ गिरे थे। इसकी मोहब्बत मेहर को रेजा रेजा कर रही थी। शाह को मेहर से मोहब्बत थी, आज वो ज़बान पर ले ही आया था। शाह, कोई मुझ जैसी के लिए इतना कैसे कर सकता है? मेहर सिसकते हुए बोली थी। दुनिया कुछ भी सोचे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। मेरे लिए तुम बहुत अहमियत की हामिल हो और तुम्हारा माजी मैं नहीं सोचता हूँ इसके मुतालिक। तुम मेरे हमरा हो, तुम्हारा नाम, तुम्हारे नाम के साथ मेरा नाम है। तुम पर सिर्फ शाह का हक है, बस यही जानता हूँ मैं। शाह इसे अपनी मोहब्बत का एतमाद बख्श रहा था। मेहर की आंखों में दिखाई देती हुई बेयकीनी आज वो ख़त्म कर देना चाहता था। शाह खामोश हो गया। मेहर ने अपने लब न खोले। वो टूटी थी, बिखरी थी, लेकिन आज इसे समेटने वाला इसके साथ था। वो तन्हा नहीं थी। इसका गम ख्वार इसे अपनी पनाह में लिए हुए था। आज वो इसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिला रहा था। अब तुम कमरे में जाकर आराम करो, मैं घर वालों से बात करके आऊंगा। शाह आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था। जो अजियत थी वो ख़त्म तो नहीं हो सकती थी। अपनी ज़ात की तज़लील कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता, लेकिन वो मदावा करने की सही कर रहा था। मेहर चेहरा झुकाए इसके हमरा चलने लगी। मैं खाना भेजूंगा मुलाजमा के हाथ, चेंज करके खा लेना। शाह दरवाजे में खड़ा इसका मुंह थपथपाता हुआ बोला था। मेहर की आंखें फिर से नम हो गई। वो अज़बात में सर हिलाने लगी तो शाह चला गया। शाह जानता था इस वक्त सब बाबा साईं के कमरे में होंगे। इसने इसी जानिब कदम बढ़ा दिए। तवक्को के ऐन मुताबिक सब वहीं पर थे, मारिया और हर्रम के सिवा, क्योंकि औरतों को इतना हक नहीं दिया जाता था कि वो मदाखलत कर सकती।
शाह के कदम रखते ही कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई। शाह एक नज़र सब पर डालता हुआ सिंगल सोफे पर बैठ गया। जी बाबा साईं बोले। शाह बगौर इन्हें देखता हुआ बोला, ये हम क्या सुन रहे हैं? तुमने एक Tawaif के साथ निकाह किया है? वो जब्त करते हुए बोले, लेकिन फिर भी इनकी आवाज़ कमरे से बाहर जा रही थी। किसने कहा मेहर Tawaif है? शाह भरपूर तमानियत से बोला था। चौधरी की बीवी कह रही थी, तुम तो ऐसे पूछ रहे हो जैसे मालूम ही नहीं। ज़ोफ़शा बेगम फट पड़ी थी। शाह सुलगती हुई नजरों से इन्हें देखने लगा। मैं बाबा साईं से बात कर रहा हूँ, मुनासिब होगा आप मदाखलत ना ही करें। शाह चबा चबा कर बोलता हुआ कमाल साहब को देखने लगा। तो चौधरी झूठ बोल रहा है? क्या हासिल होगा उसे इस सबसे? कमाल साहब सवालिया नजरों से शाह को देखने लगे। मुझे एक बात बताएं, क्या वो काबिल एतबार इंसान है? आप में से किसी ने मेहर पर इल्ज़ाम क्यों नहीं लगाया, या फिर गांव के किसी और इंसान ने ऐसा क्यों नहीं कहा? शाह आईब्रो उचकाकर बोला। अगर वो इतने वशोक से बात कह रहा है तो इसका मतलब है कि वो कोठे पर जाता है, और आप इस चौधरी से सबूत ला दें मुझे कि मेहर कोठे से आई है। शाह रुक कर इन्हें देखने लगा। क्यों कह रहा है चौधरी ये सब? ज़ोफ़शा बेगम फिर से गुर्राई थी। जो बकवास मैं कर रहा हूँ वो समझ नहीं आ रही है, और जो बकवास इसने कर दी है वो पत्थर की लकीर हो गई है। क्या हो गया है आप सबको? एक छोटी सी बात बोल रहा हूँ, मेरे बजाय इस चौधरी का यकीन कर रहे हैं। अगर इतनी तकलीफ है मेरी बीवी से तो बता दें, मैं इसे लेकर चला जाता हूँ। शाह बिगड़ कर ज़ोफ़शा बेगम को देखने लगा। शहरयार और शावेज खामोश बैठे थे क्योंकि शाह के मामलात में मदाखलत करने की किसी को इजाज़त नहीं थी। तुम क्यों जाओगे यहाँ से? जाओ अपने कमरे में, हम समझा लेंगे तुम्हारी माँ को। कमाल साहब ने बिगड़ती हुई सूरत हाल को देखकर नरमी से मुखातिब किया था। शाह लंबे लंबे डिग भरता हुआ बाहर निकल गया। आपने बस इस पर मजीद कोई बहस नहीं। शाह पर हमें भरोसा है, वो बिना सोचे समझे कोई काम नहीं करता है, और आप मोहतात रहिएगा। अब बहू उम्मीद से है और शाह बहुत खुश है। हम नहीं चाहते हैं शाह की औलाद को खतरा लाहक हो। वो हाथ उठाकर ज़ोफ़शा बेगम को बोलने से बाज रखते हुए हतमी अंदाज में बोले। शहरयार और शाहवेज असबात में सर हिलाते हुए चले गए। हरम बेचैनी से कमरे में टहल रही थी। इसके बरक्स हराइमा के चेहरे का रंग फक हो गया था। एक ऐसी हकीकत के आश्कार होने का खतरा लाहक था जिसमें ज़बरदस्ती इसे झोंका गया था। शाह कमरे में आया तो नजरें मेहर से टकरा गई थी जो सोफे पर बैठी इसकी मुंतज़िर थी। तुमने अभी तक खाना नहीं खाया? शाह फिक्रमंदी से कहता हुआ इसके पहलू में बैठ गया। आपने भी तो नहीं खाया। मेहर ने सता हुआ चेहरा उठाकर इसे देखा। शाह के लब धीरे से मुस्कुराए। लेकिन तुम्हें खा लेना चाहिए था, बिला वजह मेरा इंतजार किया। शाह नफी में सर हिलाता हुआ मेहर के मुंह में निवाला डालने लगा। मेहर नम आंखों से इसे देख रही थी। लोगों की बातों से दिल दुखा था तो वो अपनी मोहब्बत से इन जख्मों को मदमल कर रहा था।
अब तुम सो जाओ, मुझे कुछ काम करना है, शाह इसका रुखसार थपथपाता हुआ बोला। मेहर सर हिलाती हुई खड़ी हो गई। शाह सांस खारिज करता हुआ लैपटॉप खोलकर बैठ गया। So this is the end of this episode. Don't forget to like, subscribe and comment. खुदा हाफिज़।